नवस्कार चात्रों अभी सभी लोगों ने पेपर दिया हुआ है 2024 का तो चात्रों ने बताया है कि पेपर थोड़ा कटिन आया है कटिन के साथ मैं जिनने पेपर बनाया है वो स्लेवस से भी आवड है जैसे कि आपने 11 इंवारिमी में भी नहीं है तो ऐसे में हम जानते हैं लाजमी है कि चात्रों को दुग हुआ है इस चीज़ का किसार पेपर में आउट आया है प्रदेश के सलेवस से बाहर नहीं हो सकता है तो उतना ही बेस में रजल्ट नीचे चला जाएगा सीड नीचे चली जाएगा स्लेक्शन कम पर हो जाएगा कोई फरेक नहीं पड़ेगा उसी प्रकार से पार साल भी बता रहे थे सबस्वार बहुत प्रेपर कटेना आया कोई ब सबसे ज्यादा बच्चे सेलेक्शन हुए थे अपने असे लववपूरे बैच का 80-82% करीवन बच्चे सेलेक्शन हुआ तो इससे बाद से मैं गवड़ाएं कि कम नमबर आया है या कम कॉस्चन्स आया हमारे कोई फरक नहीं पड़ना सब कहीं कम आया कोई बात नहीं सीट तो उतनी ही भर्णी है कि कोई टैंशन नहीं लेने का है मैं आपको फिर भी एकसेटेट या एक कट ऑफ बताता हूं किसी देख्तीने या किसी कोचंग बारे बंदेने या भी आपको नहीं बताया हुए मैं बता रहा हु आपको कि 2000 जो 23 का कट-अफ आया last 3rd कट-अफ किया किसी को नहीं बता, मैं बता रहा हूं आपको, उस से compare करेंगे कि कितना पार साल रहा, जैसे मालो आपको मैंने एक साथ compare में बता रहा हूं आपको, इसे गौर से देखने ज़रा, तो ये है बिलकुल cut-off, 2023 का, क्या है, 2023 का cut-off है, मैं 2023 के cut-off पे एक बार आपकी नजर लेना चाहूंगा, आप देखें कि ये categories हैं बच्चों की ये cut-off है, तो OBC के male, यानि OBC के जो boys थे, उनकी cut-off लास थर्ड तांसलिंग में कितनी गई थी, ये अखिला मैं बता रहा हूं आपको, किसी ने नहीं बत किस्विल्टी तो ये ही होती है, कि आपका पारसाल cut-off क्या रहा, पारसाल के अनुसार हमारे इसवार का पेपर का जो hardness लेवल क्या था, उसके उपर डिपेंड करता है, यदि पारसाल वाले यानि 2023 के जो पेपर था, उसके लेवल में, क्या ये पेपर कुछ टफ था, क्या तो यहां हम देखेंगे, कि ये categories दी है, तो OVC की जो वो male है, यानि boys है, उनका cut-off 94.02 गया था cut-off, final result है ये, third counselling का, OVC females में हम बात करें, तो 84.73 पर selection बच्चों का हुआता है, ठीक है, अब आता है हमारे सामने गला, OVC में कुछ प्रच्चे करशक भी थी, तो OVC करशक 93.38 का करीबन selection हुआता हूँ, ठीक है, अब बात बात देखते हैं, अगला, unreserve में male की, यानि general में हम देखते हैं, तो general में boys की क्या रहा मेल में, 94.21 की रहा, लगवग हम मान सकते हैं, कि OVC boys, और OVC boys के साथ, हमने general boys, लगवग कैसा रहा, लगवग सेम रहा, 2.1 में जो रहा, अब देखता है, unreserve female की, तो unreserve female में हम बात करें, तो 78.35 गया था, और EWS में 93.2829 गया था, SC male में कितना गया था, 84.79 रहा था, SC में क्या रहा लगवग, 77.5 रहा था, ST में male में क्या रहा, 72.5 रहा, ST female में 66.07 रहा, तो इससे हमें पता लगा, कि पार साल क्या result रहे, पार साल क्या result रहे 2023 में, तो आप बिल्कुल आप अपने से आप compare कर सकते हैं, मैं मानता हूं कि इस बार 23 की तुलनाना थोड़ा सा cutting paper रहा, यसा रहा, cutting paper रहा, तो जब paper पार साल की तुलनाना में, दो यहर की 24 की में, जो paper राया है, एक्जामना है, वो उत्वला टफ रहा थोड़ा सा, मान लेते हैं, 2% से लेकि 5% की बीच में, तो उतना ही 2-5% में cut-off नीचे चला जाएगा, ठीक है? तो आप बिल्कुल ध्याम से देखते रही है, कि मैं आपको बता रहा हूं, जब OVC में 94.02 तो इस वार हमारे 24 में लगबग क्या रहेगा, क्या लगबग क्या रहेगा, मेरा मानना है, कि लगबग ये फिक्स रहेटेगा ऐसा, सेम टू सेम लाश्ट थर्ड कांसलिंग पर इसको मिला के देखना एक बार, तो मानना कि धगड़सर ने बताया, और क्या आया लाश्ट क्या cut-off रहा, इस से मिलान करके देखना, आप इधर ओदर की सब भूल जाना, किसने क्या कहा है, ठीक है ना, कोई कुछ भी डालता रहे, उससे कोई फरेक नहीं पड़ेगा, कोई कुछ भी बोलता रहे, कोई फरेक नहीं पड़ेगा, फरक ये पड़ेगा, कि जे लगवाग क्या हो सकता है पांच परसेंट से लेकर दस परसेंट की बीच जो डिफ्रेंट्स आएगा वह यह आगाएगा अर्थाप 90-90 तक नीचे जा सकती है अब हूं एक अन्मान कर रहे हैं कि जब OVC फिमेल्स की सीट कितनी है अन्मान करते हैं तो 80-82 परसेंट तक यह जा सकती है अब आती हमारे सामने किस का आता है अब आता है OVC क्रिशक में कितना गया था 93.38 गया था इसवार OVC क्रिशक में कितना जा सकता है 89 लवग से 91 की आसपास जा सकता है अन्ड़ जर्व में में यानि अमबास कर सकते हैं जर्णल में क्या जर्र में ओपन में क्या रहेगा ना तो आर्षाल हमारा 23 में क्या 24 में 21 कट अपरा तो इस वार लग बग नहां जाएगा 90 में जोकि इनका भी वही रहा था तो आमने भी वही इसका एक अनमान चटाया एक चीक है अब आती हैं से हमारे सामने अंडर जरब में 78 गया था तो अंडर जरब में 78 से 80 के बीच ही रहेगा क्योंकि यहां पर 78 से कुछ ऊपर रहा था तो लग हम यही रहेगा क्या है तो एक अनमान हमें लग अनमान है कि इतना जा सकता है और 84 से 7-9 तक पार साल गया है तो इस वार SC की में बॉय में 80-82 यानि 82-80 80-82 तर जा सकता है अब आता है SC फिमेल में 77 गया था तो 244 में गया था 77-24 में तो हम इस से अन्मान लगा सकते हैं किस बार क्या जा सकता है तर फिमेल का 75-77 तक तो जाई सकता है और भी कम गो सकता मेरा अन्मान 70 से 70 से यूपर माद होया 72 से 75 तक तो जाने की लगवाद उबीद रहेगी ठीक है तो ये अन्मान इसका रहेगा लगवाद और ST में मेल्स की यानि बॉय 72 रहा अब आता है हमारे पास ST फिमेल्स 66 नंबर पर गया तो इस वार ST फिमेल्स लवग 65 से सरसट या और भी नीचे हो सकता है लवग ये अमारे सामने एक कंपेयर में किया रहा है जो चात्र या जिन चात्रों के नंबर इनसे मिलान खा रहे हैं अर्था इनसे कुछ उपर है एक दो नंबर वो लवग समझें एक दूसरा इसमें अभी फेर वदल ये भी होगा क्या हो एस वार चार पेपर होगए हैं क्या होगए हैं चार पेपर होगए तो लाष्ट में जो रहेगा उस बेस में रहे अभी जक्राइए न्यमार है हमारा उससे आप compare करके चलें और जब result आए तो इससे यह देख लें लेकिन उसके बावजूद भी एक काम ज़रूर करें कि अभी यह से ऐसा ना समझे लगवा कि नहीं यह हमारा हो जाएगा या हमारा नहीं हो पा रहा है ऐसी कंडिशन में अपनी कोचिंग को जोइन करने के बाद आप यह द्यांद है कि हमारा रिजल्ट कब तक आएगा और गांसुलिंग घब तक होगी फाइनली तक मैं आपको बता दूंगा केवघने तक होगी तो तब तक आप पढ़ते रहें अपनी ciao नहीं लगभी कोई दिक्कत नहीं है तब तक के लिए आपको कोई फीस नहीं देना है जब तक आपके numa जबbn嗎 1-2 मीना इनको आप हमारी क्लास आप आते रहें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है और हमारे जो पुराने जो 2023 के कटिन से कटिन रहा था उसके बावजूद भी अच्छे से अच्छे नंबर लगवा 80 से 82 प्रतिसत छात्रों ने बेच का लगवा सेलेक्शन दिये थे उनमें से कुछ आपको मैं बताता दोनाले बारे मेरे स्टार्स हैं कुछ बच्चे जिनके हमारे पास पूटू सामने दिखाई दे रहे हैं राहुल राजपूत है जम्मो बश्मीन इनको मिला है तरुन शर्मा है अब्देश है इनको मणीपूर मिला था और इनका तो डवल हुआ था चाह हुआ था आई-सी- इनको गवालियर मिले लिया ठीक है ना तो दौनों करना बहुत अच्छी बात है पी-ए-ट के साथ साथ आई-सी-आर ऐस में बश्माद्धी बहुत इसी प्रकार से इन शात्रों ने आ-ई-सी-आर के माध्यम से भारत देशकी ब्यविन दिशिटीं में अपना द़गदाव अब हमारे MPPAT में मैं तॉप टॉप 30 स्टुडेंट को बता रहा हूं बाकी स्टुडेंट का भी नहीं मैं डाट डाला इसके लिए तो जो चात्र हमारे उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दर्साया इतना कटन पेपर होने के बाब जो ज़िए रही इन चात्रों को दन्यवा करी करों है सबक का happiness चात्रों के नहिondere क्या अहुआ एालों के हुआ कोः कर बैसे सब्स्रीक 006 औरा में भूसरा क metaeden पतना करूस्डेंट के मैं झ Redditों कोहां हमारेिध लplants and a पे जूसरा बालों कि एक ऑंप आफरू..ंप गपर देूतर मूसरा हमारे इस रहीं हुआंचंच